Welcome to Uttarakhand achiever. जो आपके पास नेक्स्ट टॉपिक है साइंस का, वो है विज्ञान की प्रकृति का विज्ञान शिक्षण अधिगम प्रक्रिया से अंतर संबंध। जो विज्ञान की प्रकृति है, अभी लास्ट क्लास में हमने देखा था कि विज्ञान की प्रकृति होती क्या क्या चीज़ें हैं, उनको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया था, प्रोडक्ट और प्रोसेस में, प्रक्रिया और उत्पादन में। अब उसके आगे जो है कि हम लोग प्रकृति पढ़ते ही क्यों हैं, मतलब शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है हमारे पास, उसके लिए क्यों इम्पोर्टेंट है किसी की प्रकृति को जानना, इसको जानेंगे। तो जैसे आप जानते हैं कि जो जॉन डीवी थे, उन्होंने क्या कहा था कि जो हमारे पास शिक्षण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है वो क्या है, त्रिआयामी है। क्या है, त्रिआयामी प्रक्रिया है, जहाँ पे करिकुलम, पाठ्यचर्या, स्टूडेंट, शिष्य या फिर आप छात्र और टीचर, तीनों के तीनों क्या हैं, उस त्रिआयामी प्रक्रिया में क्या है, प्रमुख हैं। कि स्टूडेंट और टीचर्स के बीच में क्या पढ़ाया जाए वो क्या करेगा, डिसाइड कौन करेगा, करिकुलम करेगा। और किस तरीके से पढ़ाया जाए वो सब डिसाइड कौन करता है हमारे पास, उस सब्जेक्ट की जो प्रकृति होगी वो डिसाइड करेगा। अब हम जानेंगे कि जानना आवश्यक है क्या, क्यों क्यों किसी भी विषय की प्रकृति को जानना आवश्यक है ताकि वो क्या कर सके, वो जो हमारा टीचिंग है, जो सब्जेक्ट आप पढ़ा रहे हो वो क्या हो सके, उसका सरल हो सके। जैसे कि हम कहते हैं हम आईसीटी का प्रयोग करते हैं किसी चीज़ में, तो आईसीटी का प्रयोग करते ही क्यों हैं हम लोग, क्योंकि हमारे पास क्या हो, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया सरल हो सके। बच्चे को अगर आप फोटोसिंथेसिस पढ़ा रहे हो, आप उसको करके सीखने का मौका दे रहे हो, या फिर आप उसको ऑनलाइन माध्यम से पढ़ा रहे हो, तो क्यों इतना ज़्यादा मेथड्स यूज़ क्यों कर रहे हैं कि ताकि बच्चे को सरल समझ, मतलब सरल रूप से वो समझ सके। कितना हम सरल भाषा का प्रयोग करें वो चीज़ें सही हो जाएँ। आप ना पुराना टाइम याद करो जब टीचर्स क्या करते थे, मतलब टीचर्स क्या, कोई भी इंसान क्या करता है, अपने आप को प्रूफ करने के लिए बहुत कलिष्ठ भाषा का यूज़ करता है। तो उस कलिष्ठ भाषा को यूज़ करके क्या फ़ायदा, कुछ है नहीं। अगर सामने वाले को कुछ समझ ही ना आए, अगर आप किसी सेमिनार में बैठे हैं और आगे से कोई इंसान जो हमारे पास वक्ता है वो कलिष्ठ भाषा का प्रयोग कर रहा है, तो हमको कुछ समझ आएगा नहीं, तो फ़ायदा क्या ही जो हो गया उसको पढ़ाने का। वैसे अगर वो सरल है और हमारी बोलने वाली बातें उसको समझ में आ रही हैं तो वो क्या हो जाएगा, और अच्छा हो जाएगा, अधिगम और अच्छा हो जाएगा। अगर उसमें पीपीटी और यूज़ हो गई तो और ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास से शिक्षण सूत्र का चुनाव करने के लिए हमको पता चल चुका है, यदि कोई सब्जेक्ट है उसकी प्रकृति जिज्ञासु बनाना है तो हम क्या करेंगे, शिक्षण सूत्र, शिक्षण सिद्धांत और शिक्षण विधि उस तरीके से यूज़ करेंगे, <clears throat> शिक्षण सामग्री उस तरीके से प्रयोग करेंगे। जैसे कि अगर हमको किसी बच्चे को जिज्ञासु बनाना है तो करके सीखने का मौका देंगे, सामान्य से विशिष्ट की ओर ले जाएंगे। आप डेमोन्स्ट्रेशन मेथड, आप डेमोन्स्ट्रेशन मेथड यूज़ कर सकते हो, मतलब प्रदर्शन विधि यूज़ कर सकते हो। शिक्षण सामग्री में आप क्या प्रयोग करोगे, जैसे कि अगर आपको कुछ ग्रीन लीव्स के बारे में बताना है कि जो क्लोरोफिल होता है वो ग्रीन लीव्स में होता है। तो आप क्या करोगे, वहाँ पे ग्रीन लीव्स लेके आओगे बाहर से, उसमें स्टार्च, आयोडीन वगैरह डालोगे, तो वो बताओगे कि किस तरीके से क्या हो रहा है हमारे पास, कौन कौन सी चीज़ें यूज़ करनी है। वैसे ही अगर आपको कुछ, जैसे हमारे पास विज्ञान की प्रकृति थी, बच्चों को अवलोकन की भावना का विकास करना, अवलोकन की जो उसकी क्षमता है उसका विकास करना, तो वो सब के सब क्या कर सकते हैं हम लोग, यहीं से हम लोग क्या करते हैं उसको चूज़ करते हैं। तो विज्ञान की प्रकृति का विज्ञान मतलब अधिगम प्रक्रिया का संबंध किस प्रकार से हो जाएगा, किसी भी विषय की शिक्षण सूत्र का प्रयोग करने में, शिक्षण सिद्धांत का प्रभावी और सरल बनाने में, शिक्षण विधि प्रयोग करने में, शिक्षण सामग्री का चुनाव करने में क्या हो जाएगी उसकी यूज़ हो जाएगा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में विज्ञान का। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में विषय की प्रकृति मुख्य भूमिका निभाती है। अगर किसी भी विषय की अगर आपको प्रकृति नहीं पता है तो आप उसको पढ़ा ही नहीं सकते, इसलिए किसी भी विषय की प्रकृति को जानना आवश्यक हो जाता है। Thank you. Like, share and subscribe.